नमस्कार महासंगराम 2024 में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अन्शिकापाठक कमलनाथ को लेकर जारी सियासी सस्पेंस अब खत्म होने की तरफ है राहुल गांधी की यात्रा को लेकर हुई बैठक में कमलनाथ के शामिल होने के साथ ही चार दिनों तक चले सियासी ड्रामे का पटकशेप होता दिख रहा है इससे पहले सांकेतिक भाषा में सियासी संदेश का जो अनान प्रदान हुआ उसने पार्टी और कमलनाथ के बीच सीजफायर में एहम भूमिका निभाई राहुल गांधी की मध्यप्रदेश में होने वाली यात्रा को लेकर भूपाल में कॉंग्रस की बैठक होई बैठक में कमलनाथ वर्च्वली जुड़े इसी के साथी कमलनाथ को लेकर भूपाल से लेकर धिल्ली तक चला सियासी सस्पेंस खत्म होता दिख रहा है कॉंग्रस और कमलनाथ के बीच चली अंदरूनी खीचतान में जो सीस फायर नजर आ रहा है उसके लिए पार्टी की नर्मी और सक्ती की नीती कारगार साबत हुई प्रदेश प्रभारी जितेंदर सिंग ने चंदवाडा से नकुलनाथ के चनाव लड़ने का बयान देकर नर्मी का संकेत दिया कमलनाजी हमारे बहुत चीश नेता है और उनका एक बहुत बड़ा योगदान कॉंग्रेस पार्टी का रहा है आज से नहीं पिछले 40 साल से संजीर गांदी जी के समय से वो कॉंग्रेस को जंडा उठाते हुए कॉंग्रेस की लड़ाई देश की लड़ाई वो लड़ रहे हैं तो हमारे बहुत चीश नेता है एक तरफ पार्टी ने कहा कि नकुलना चुनाव लड़ेंगे लगेहाथ सकती रिखाते हुए जितेंद्र सिंग ने बागियों को संदेश भी दिया कि जिसको जहां जाना है जा सकता है पार्टी के दरवा से खुले हैं जो अपने घर को अपने पार्टी को छोड़के जाते हैं कॉंग्रिस के नाम पर उनने वोट लिये हैं कॉंग्रिस के पार्टी के उनने चुनाव लड़ा है वो एक बहुत बड़ा दगा सिरफ कॉंग्रिस पार्टी से ही नहीं लेकिन जिन लोगों ने उनको चुनके बेजा है, चाए वो मेर हो, चाए वो सरपंच हो, चाए वो प्रधान हो, चाए वो जिला पंचायतका हो, चाए कोई एमेले हो, वो एक बहुत बड़ा धोका दे रहा है इससे पहले कमलनात के बीजेपी में शामिल होनी के अटकलों के बीच भूपाल में कॉंग्रस ने एक जुट्ता दिखाने की कोशिश की जिसमें विधायकों की शामिल होने पर नीता प्रतिपक शुमंग सिंगार ने खुशी जाहर की इसी दौरान कमलनात के दिल्ली इस्थिद घर पर जैश्री राम का जंडा लगता और उतरता रहा जिससे उनका सियासी संकेत माना गया वहीं MP में कॉंग्रस के प्रदर्शन के बैनर पोस्टर से कमलनात की तस्वीर हटा कर पाटी ने भी एक संकेत दिया और आखिरकार अब प्रदेश कॉंग्रस में सब कुछ सामान्य नजर आने लगा है शेलेंद्र भधारिया न्यूज 18 भूपाल तो जैसे ही कमलनात कॉंग्रस की बैठक में शामिल हुए पाटी आत्मे विश्वास से लबरेज़ हो गई कल तक जो नेता कुछ भी कहने से बच रहे अब बीजेपी पर निशाना साद रहे हैं पाटी अब राहूल गांधी की यात्रा की तयारी में जुड़ गई है दूसरी तरफ बीजेपी कह रही है कॉंग्रस नेता कुछ भी कर ले कुछ भी होने जाने वाला नहीं है राहूल गांधी की यात्रा को लेकर हुई बैठक में कमलनाथ के जुड़ने के बाद कॉंग्रिस उत्साहित है विवात की बाद पीछे छुड़ गई है पार्टी को अब आगे राहूल गांधी की भारत जुड़ो यात्रा नजरा रही है एक दिन पहले तक लड़ख़ा रही जुबान अब आत्म विश्वास चे लबरेज है मार्च से मुरेना से भारत जुड़े में यात्रा चलेगी 6 मार्च को मद्धि प्रदेश के सेलाना के बाद रख्लाम सेलाना के बाद वो राजिस्थान में प्रवेश करेगी मैं मानता हूँ इसको लेकर सारे सीनियर नेता जिसमें आधरनी विवेक तनखा जी आधरनी कमलाद जी आधरनी पचोरी जी आधरनी दिगविजे सी कमलाद भले ही बैटक में बचुली जुड़े वेकन पार्टी कह रही है जो हुआ वो पीछे छूट चुका है आगे लोकसभा की लड़ाई है जिसे हम पूरी मजबूती से लड़ेंगे राहूल गांधी की यातरा से बदलाव की बैयार जरूर बहेगी कल तक कमलनाद का नाम लेने में लड़ खडा रही जुबान अब बीजेपी पर तंजकस रही है जितो पड़वारी कह रही है कमलनाद का मसाला ना मीडिया को मिलेगा और ना बीजेपी को जैसे ही कमलनाद का किस्सा थमा पार्टी लोकसभा की लड़ाई की बात करने लगी दूसरी तरफ सूबे की सत्तधारी पार्टी बीजेपी विधान सबा चुनाओं में मिली करारी हार की याद दिला रही है पार्टी कह रही है कॉंग्रेस कुछ भी कर ले उसकी हालत पतली है एंपी की सभी लोकसभासीते हम ही जीतेंगे भारत जोडने का काम तो सरदार वललभाई पटेल जी ने कर दिया था साड़े 500 से ज़्यादा रियासतों का विलेनी करल करके इस देश को एक भारत बनाया आज एक भारत श्रेष्ट भारत के उस नारे को पूरा करने के लिए मानि नरेंदर मोदी जी के नेतरत में भारती जनता पार्टी के कारेकरता काम करें पूरा देश मानि नरेंदर मोदी जी के साथ है ये तो अब कांग्रेस जोडने की बात सोचे उस तरफ जाए निश्ची दुरूप से कांग्रेस की हालत और पतली होती जा रही है, पतली हालत और उसमें भी मुझे लगता है उनको खराब अवस्था और हो गई है एक हफ़ते तक कांग्रेस में कमनात को लेकर जारी सस्पंस खत्म होने को है पाइटी का पूरा ध्यान अब राहूल कांधी की यात्रा की तैयारी पर है तूसरी तरफ कांग्रेस की स्थिती और अपनी तैयारी का हवाला दे कर बीजेपी 29 सीटों से कुछ भी कम पर मानेने को तैयार नहीं श्यालेंद्र भदोरिया, न्यूज़टीन, भुपाल कांग्रेस की बीच अब जो कुछ भी हुआ वो बता देते, पहले तो चिनवाडा दोरा छोड़ दिल्ली पहुंचे कमलनाथ, दिल्ली में उन्होंने बातचीत की और फिर साथी ये भी कहा जा रहा है कि न्या यात्रा को लेकर बातचीत की गई, कहा कि कोई भी फैसला तो पहले बताऊंगा, कमलनाथ के बीजेपी में जॉइन होने की अटकलों को वी राम यहां पर कमलनाथ नहीं दे दिया, कमलनाथ के घर पर जैश्री राम का जंडा भी लगा और कुछ इस तरह से जो पूरा मसला है सुलजता हुआ नजर आया, इसके अलावा दिल्ली सित घ घर पर कई बार जंडा लगा और उत्रा, तो इससे यह कहा जा रहा था कि क्या पता बीजेपी में वो शामिल होने वाले हैं, लेकिन अब आल इस वेल है, कई समर्थक बोले जहां कमलनाथ वहां हम, इसके अलावा पार्टी के बैनर पोस्टर से कमलनाथ गायब हो गए थे, ह कमलनाथ पार्टी की बैठक में तो शामिल तो हुए, वो भी वर्चवाली जैसे कि हम बता रहे थे, बीजेपी में कमलनाथ के विरोध में आवाज उठने लगे, कि कमलनाथ को लेकर सही माहल नहीं दिखा, तो सज्जन वर्मा सिख दंगो की चर्चा तेज हो गई, और ऐसे में धीरे-धीरे हमने देखा कि तस्वीरे आगे बदनने लगी, तो कुछ इस तरहा मामला सुलजता हुआ, नजर आया, अब कॉंग्रिस को लेकर तमाम अटकले हो रही थी, और तमाम ऐसे सवाल खड़े होने लगे थे, कि आखिर आगे क्या होगा, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे, मिशन 11 पर महा भारत, बात 36 गड़ की हम कर रहे हैं, जैसे जैसे लोकसभाद चुनाओ, नजीक आ रहा है, 36 गड़ की दोनों प्रमुख पार्टियां, बीजेपी और कॉंग्रिस के बीच जुबानी जंग शुरू हो गई है, पूर वसीयम भूपेश बगेल बीजेपी पर वार किया, जिसके जवाब में प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष किरन सिंग देव ने उन पर जवाबी हमला बोला, उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस चुनाओ को लेकर अपना डर छपाने के लिए बीजेपी को डरा हुआ बता रही है, ये पूरी रिपोर्ट दे बढ़त बनानी की कोशिश शुरू हो चुकी है, इसी कड़ी में पूरू सियम भूपेश बगेल ने प्रदेश की बीजेपी सरकार पर तंज कसा है, भूपेश बगेल ने कहा है कि लोकसभा चुनाओ को लेकर बीजेपी तरी सहमी है, कॉंग्रस नेताओं को बार्टी में श परकार बने, तो फिर मंत्री बनाएंगे, इस प्रकार के बातें लगातार चल रही है, और इसका अर्थ यह है कि भारती जन्ता पार्टी गरी सामी वी है, दोहजार चुडिस के इलेक्शन को लेका। इतर देखना चाहिए, बीजेपी ने लालज देने की कोशिश की है, तो उसका खुलासा करें। हमारे भारती जन्ता पार्टी के तरफ से अगर इस प्रकार का किसी प्रकार का प्रयास हुआ है, तो उस पर खुलासा करना चाहिए। सत्ता के सबसे बड़े संगराम के लिए अभी तो जुबानी जंग शुरू हुई है, जिसके आगे और तेज होने के पूरे आसार है। बहराल 36 गड़ में 11 लोग सबा सीटों को लेकर वीजेपी कॉंगरस के वीच बढ़त बनानी की होड़ शुरू हो चुकी है। एक तरफ वीजेपी कमिशन 11 है, तो दूसरी तरफ सूबे की सत्ता गमा चुकी कॉंगरस की उलट फेर करने की उम्मी। ममता लांजेवार के साथ आका शुकला, न्यूज एची, राइबो।